जी दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक नई डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट मेरे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है और वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आपको पता है कि इंडिया और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो हमेशा बड़े अच्छे रहे हैं, लेकिन ऐसे लग रहा है कि इंडिया अब कोशिश कर रहा है कि वो असर्ट करे। थोड़े दिन पहले की बात है कि अमेरिकन्स ने, अच्छा अमेरिका का क्या है कि अमेरिका का एक अदारा है जिसे कहते हैं United States Commission on International Religious Freedom. वो आए दिन दुनिया की जो रिलीजियस फ्रीडम के हवाले से इंडेक्स निकालता रहता है कि कौन से मुल्क के अंदर कितनी रिलीजियस फ्रीडम है, वहाँ पे क्या है। और बेसिकली ये स्टेट डिपार्टमेंट का इदारा है। और अब इसका तरीक़ाकार क्या होता है? तरीक़ाकार इसमें ये होता है कि normally a country which is a friend of होता है अमेरिका का, वो उसकी भी रिलीजियस फ्रीडम के इंडेक्स को मेज़र करते हैं, वो अपने भी रिलीजियस फ्रीडम के इंडेक्स को मेज़र करते हैं। अब हुआ ये है कि उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक जिसे कहेंगे एक इंडेक्स निकाला जिसमें उन्होंने कहा 2024 की रिपोर्ट निकाली और उन्होंने कहा है कि जी बहुत सारे लोग जो हैं वो कत्ल हुए हैं, मारे गए हैं, लिंच हुए हैं और बहुत सारे जो विजिलांती ग्रुप्स हैं, रिलीजियस लीडर्स हैं, उनको अरेस्ट किया गया है। ये इंडिया के अंदर हुआ है। इंडियन फॉरेन ऑफिस ने पकड़ के अमेरिकन्स की जो है वो थोड़ी धुलाई कर दी है और वो धुलाई इस तरह की है, उन्होंने कहा भाई पहले आप हमें ये बताएं कि अमेरिका के अंदर रिलीजियस फ्रीडम की क्या पोजीशन है, ठीक है। मिसाल के तौर पे अमेरिकन्स ने ये कहा कि रिलीजियस फ्रीडम की वायलेशन हो रही है इंडिया के अंदर, ठीक है जी। अब मिस इन्फॉर्मेशन है, डिस इन्फॉर्मेशन के इश्यूज़ हैं, हेट स्पीच के इश्यूज़ हैं, गवर्नमेंट जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का नाम लिया कि they they incite for violence, वो वायलेंस की बात करते हैं। इंडियन जो फॉरेन ऑफिस, अच्छा आपने थोड़े दिन पहले सुना होगा कि डॉक्टर Jaishnaker जो है वो कार्नेगी इंस्टीट्यूट में एक डिस्कशन कर रहे थे और वहाँ पे बात कर रहे थे, गप मार रहे थे और वहाँ पे उन्होंने कहा यार आप लोग हमारी डेमोक्रेसी की बात करते हैं, जब हमने आपकी डेमोक्रेसी की बात करनी शुरू की तो आपको तकलीफ़ होगी। अच्छा ये अब इंडिया ने कहना शुरू कर दिया अमेरिका को। It means कि इंडिया अब थोड़ा सा पुश बैक कर रहा है, इंडिया थोड़ा सा पुश बैक कह रहा है। वो कह रहा है ठीक है आप हमारी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात करते हो इंडिया के अंदर। Jaishnaker ने कहा है कि आप रिलीजियस माइनॉरिटी की बात करेंगे, हम आपके यहाँ बात करेंगे वहाँ पे कालों की क्या पोजीशन है, जो ब्लैक लाइव्स मैटर का चलता है, मतलब वहाँ पे आपको पता है ब्लैक एंड वाइट ये रेस की बुनियाद पे जो है वो चीज़ें होती हैं। तो उन्होंने कहा आपको पता है ये चीज़ें ऑलरेडी हो रही हैं, सो हमें इन चीज़ों को ना बताएं, ठीक है। वो कहते हैं कि हम आपकी जो ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है दुनिया में, अगर उसको जांचना शुरू कर दिया कि आपने इराक़ में क्या किया था, आपने सीरिया में क्या किया है, आपकी डेमोक्रेसी प्रमोशन की, फॉर एग्जांपल इंडिया अक्सर अमेरिकन को कहता है आप pakistan में जो है वो डिक्टेटरशिप को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, वैसे ये इंडिया कहता है अमेरिकन को, ठीक है जी। अब अब क्वेश्चन ये है कि ये जब रिपोर्ट आने के बाद, ठीक है, इंडिया के फॉरेन ऑफिस ने इस पर कमेंट जारी किए हैं, उन्होंने कहा पायन ऐसी कोई गल नहीं, ठीक है, ऐसा कोई चक्कर नहीं है, आ, हमारे यहाँ चीज़ें ठीक हैं, सिक्योर हैं। Although I don't agree by the way what Indian foreign office is, लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि India is setting a tone and that tone is to reply back कि हमारी रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के ऊपर बात ना करो, ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है और यूनिफॉर्म सिविल कोड जिसे यू डबल सी कहते हैं, इसके ऊपर बात ना करो। एंड then उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया के अंदर anti conversion and cow slaughter laws आ गए हैं विच आर, अच्छा क्वेश्चन ये है कि ये जो anti conversion and state जो जो काउ स्लॉटर लॉज आए हैं, टेक्निकली देखा जाए I, I, I won't like it, but that is what the people want it. The question is कि ये इस चीज़ से वो अमेरिकन्स कह रहे हैं कि इंडिया के अंदर जो डेमोक्रेसी है दैट इज़ बीइंग कंप्रोमाइज्ड। अच्छा, इंडिया के अंदर ये जो डेमोक्रेसी है वो कंप्रोमाइज़ हो रही है। अब ये चीज़ जब हुई है तो इंडियंस उठ खड़े हुए हैं। सो मुझे ऐसे लग रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर अब इंडिया बात कर रहा है Strategic ऑटोनॉमी की। जब the more India will talk of strategic autonomy the more such reports will come, ऐसी रिपोर्ट्स आएंगी, ठीक है जी। और जब ये Religious Freedom जो कि जब रिपोर्ट्स आएंगी तो वो ज़ाहिर बात है मुश्किल पैदा हो गई इंडियंस और अमेरिकन्स की। मुझे ये लग रहा है what Americans and Indians will do कि at top level they will keep cooperating, engaging, but at lower level they will keep confronting. ये ऐसे नहीं होगा कि जैसे माजी में है कि पायदान जो मर्ज़ी कहते रहो, जैसे मर्ज़ी कहते रहो। इंडियंस एक चीज़ चाहते हैं, इंडियंस एक चीज़ कहते हैं, इंडियन एक चीज़ को बोल रहे हैं कि हम अब रिस्पॉन्ड करेंगे, हम बोलेंगे, हम जवाब देंगे। अब अमेरिकन्स को ऑब्वियसली नॉर्मली ये आदत नहीं है जवाब सुनने की, ठीक है। सो इन इसमें आप ये देखिएगा कि अगर अमेरिकन्स ने ये कहना शुरू कर दिया है कि हम आ, हम जो हम हम ये करेंगे। आपको पता है थोड़ा अर्सा पहले मुझे याद है इंडिया ने, उन्होंने कहा जी हमने एक ग्रुप भेजना है जो इंडिया की Religious Freedom का इंडेक्स को मेजर करेगा। इंडिया ने कहा हमने उनको वीज़े ही नहीं देने। उन्होंने कहा हमने इनको वीज़े ही नहीं देने, हमारे लिए ये चीज़ ही वो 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 डिफरेंट है। सो ये जो यूएस का commission on international Religious Freedom जो है, आ, ये ये समझें एक बोन ऑफ कंटेंशन बनता जा रहा है इंडिया और अमेरिकन्स के लिए, और आ, इसमें पॉइंट उठेंगे। So so the more India will speak of autonomy, the more such things will come. And at the same time देखें, द क्वेश्चन इज़ इंडिया क्या कह रहा है? इंडिया कह रहा है कि हमारी जो डेमोक्रेसी है, do not measure it as a liberal democracy. This is not a liberal democracy. The democracy in India has its own Cultural, civilizational, historical, regional characteristics, and then you have to incorporate all that in any kind of a governance model, in any kind of a model. अब अब होता क्या है कि वो कह रहे हैं जी कि वो अब होता क्या है when Indians को जैसे oh look I am I am a prime minister of the largest democracy on earth. अब जब when India talks of a you know country from a largest democracy on earth, India इसके ऊपर बात करता है। जब इंडिया बात करता है वो कहते हैं अच्छा आप सबसे बड़ी डेमोक्रेसी से आए हैं, आपको सारा आंखों में बैठाते हैं। लेकिन द पॉइंट here is कि इंडिया जो है वो जब वो जो डेमोक्रेसी के इंडिकेटर्स मेजर करते हैं तो it is not at par with the secular democracy, it is at not par with the liberal democracy, it is at not par because जो france में आप देख सकते हैं या आपको वाशिंगटन में या लंदन में या बर्लिन में नज़र आएगी, वहाँ पे एक डिफरेंट सिचुएशन है। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये एक कन्फ्रंटेशन जो है वो होगी, होने जा रही है, आइंदा भी होगी। It's not something which is, ये कोई इतनी आसान नहीं है, ये कन्फ्रंटेशन रुकने वाली नहीं है। मेरी ज़ाती नज़र में ये कन्फ्रंटेशन उठेगी, ठीक है जी। सो वो कहते हैं कि हम भी अब ज़िक्र किया करें, ठीक है जी। अब हम ज़िक्र करेंगे जो अमेरिका के अंदर मसले हैं। मिसाल के अंदर अमेरिका के अंदर रेसिज्म के प्रॉब्लम है, तो हम एक एनुअल इंडेक्स निकालते हैं, उस इंडेक्स में हम बताएंगे कि इंडिया के रेसिज्म के, अमेरिकन के रेसिज्म की क्या प्रॉब्लम है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि ये अमेरिकन ख़ुद भी ये रिपोर्ट्स निकालते हैं, तो वो कहते हैं कि आपका एक पैरामीटर है, आप उस पैरामीटर को अपने पास ही रखें, हमारे हमारे साथ डिस्कस ना करें। अब इंडिया अनॉयड हो रहा है, लेकिन अमेरिकन पीछे नहीं हटेंगे, ठीक है। देखें अब होता क्या है कि अमेरिकन जो हैं वो सऊदी अरब की Religious Freedom को भी मेजर करते हैं, वो pakistan की Religious Freedom को भी मेजर करते हैं, वो दुनिया के हर मुल्क की Religious Freedom को मेजर करते हैं। जब वो जब वो उसको मेजर करते हैं तो then they come to know and they realize ओहो ਇਹ ਤਾਂ ਭਾਈ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗਾ, ठीक है। सो उनको जो चीज़ नज़र आ रही है, अब अब pakistan जैसे मुल्क या सऊदी अरब जैसे मुल्कों ने क्या किया है उसका कि वो इतनी देर से वो Religious Freedom को इंडेक्स को मेजर कर रहे हैं और हर साल सऊदी अरब और pakistan उसको रिजेक्ट कर देता है कि बात ही ख़त्म हो जाती है, किसी को लगता ही नहीं है। सो इंडिया का क्या है कि इंडिया के साथ जो लेवल ऑफ कोऑपरेशन, जो लेवल ऑफ रिलेशनशिप, जो जो एक नज़र आ रहा है आपको अमेरिका का, इंडियंस थोड़ा सोचते हैं कि यार ये आप क्या कर रहे हैं, हम जाते हैं तो आप जफियाँ डालते हैं, हमें विलमिंगटन डेलावेयर में अपने घर में बुलाते हैं, हम quad के पार्टनर हैं, हम तुम्हारे लिए बहुत अच्छे हैं, ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। So we are not going to let this happen, हम इसको नहीं होने देंगे या हम इसे बोलेंगे। आपको पता है डॉक्टर Jaishnaker पूरा हफ्ता दस दिन अमेरिका रह के आए, वो तो कल आए अमेरिका से, मैं देख रहा था कल दो अक्टूबर को उनकी US secretary of state Antony Blinken से मुलाकात हुई है। मुझे ये बताएं आप कि नरेंद्र मोदी गए थे अमेरिका इक्कीस तारीख को, Jaishnaker भी साथ गए, इक्कीस तारीख को वो गए और आज जो है वो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है, वो कल उनकी यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से मुलाकात हुई और वहाँ पे उन्होंने लंबी चौड़ी बायलैटरल मीटिंग्स हुई। अच्छा, मल्टीलैटरल मीटिंग्स अलहदा हुई, बाकी मीटिंग्स अलहदा हुई। अब ये डॉक्टर Jaishnaker जो है वो कह रहा है कि भाई आ, हाँ जी आ, हम जो है वो हम आपके पार्टनर हैं, हम आपके पार्टनर हैं, हम आपके साथ ये सारा कुछ करेंगे। लेकिन द क्वेश्चन इज़ साथ ही वो क्या करते हैं, साथ ही वो कोई ना कोई घड़मस मचा देते हैं। अब जो कल हुई जो डॉक्टर Jaishnaker की और अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की मुलाकात हुई है, उसमें आप देखें कि जैसे वो कहते हैं ना जी कि हम हम बड़ी इंड्योरिंग कमिटमेंट की बात करते हैं, रीजनल चैलेंजेस हमारे इकट्ठे हैं, हम रीजनल एंड ग्लोबल चैलेंजेस पे इकट्ठे हैं, हम क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ पे कोऑपरेट करेंगे, हम मोदी साहब का जो अमेरिकन कहते हैं कि जी हमने मोदी साहब ने जो यूक्रेन का दौरा किया हम उसको बहुत अहमियत देते हैं और पीस चाहिए, जस्ट एंड लास्टिंग पीस चाहिए, जो इस तरह की बातें होती हैं, और क्लीन एनर्जी में हम साथ हैं, ग्लोबल क्लाइमेट क्राइसिस में हम साथ हैं, ये सारी बातें की हैं। द मोमेंट Jaishnaker वहाँ से उठ के जहाज़ में बैठे हैं, वो अपना दिल्ली एयरपोर्ट ਤੇ ਉਤਰੇ ਨੇ तो ਨਾਲ ही रिपोर्ट आ गई। अब Religious Freedom वालों को भी तो पता था ना कि भाई ये जो रिपोर्ट निकालने लगे हैं ये हमारे बॉस से ये बंदा मिल रहा है, ये बंदा हमारे बॉस से मिल रहा है, तो उन्होंने उन्होंने साथ ही वो रिपोर्ट निकाल दी, साथ ही उन्होंने जो है वो वो कर दिया। अच्छा, मज़े की बात यह है कि अगर अमेरिकन मूड में आए तो इंडिया को क्या क्या दे रहे हैं, ठीक है। आपने याद होगा कि वो आर्टिफैक्ट्स दे दिए थे जब कोई तीन सौ इंडिया के एंटीक जो थे, जो कि चार हज़ार साल पुराने थे, चार हज़ार साल पुराने जो एंटीक्स हैं वो उन्होंने जो बाइडन ने दे दिए उनको, ठीक है जी। अब ये चीज़ जो है, अब भारतीय जनता पार्टी जो है वो बड़ी खुश है, वो इंडिया आके तो ਰੌਲੇ ਪਾਂਦੀ है कि हम देखो वो चार हज़ार साल पुरानी जो हमारी history थी हमने उसको वापस ले आए हैं, हम अपनी जो कल्चरल प्रॉपर्टी है हम किसी को जो डिप्लोमेटिक कू नहीं होने देंगे, ये जो कल्चरल प्रॉपर्टी है हम इसको रिटर्न लेके आएंगे, ये हमारी कल्चरल प्रॉपर्टी एग्रीमेंट हमने अमेरिकन के साथ किए हैं, दिस एंड दैट और बहुत सारी चीज़ें। अब ये जितनी भी इंडियन एंटीक्स की उसको वापस लेके आए हैं, इंडिया बड़ा खुश है। थोड़ी देर बाद क्या करते हैं कि इंडियंस तारीफ़ें करते हैं अमेरिकन की कि देखो बाइडन, मोदी साहब बाइडन से ये भी ले आए, बाइडन से ये भी ले आए। ਨਾਲ ही वो क्या करते हैं, ਨਾਲ ही वो छोटी जी एक छुरछुरी ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਨੇ जिस पे इंडिया को फिर जस्टिफिकेशन देनी पड़ती है, लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, प्रेस स्टेटमेंट्स आ जाती हैं, मीडिया पे कमेंट्स आ जाते हैं, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो शुरू हो जाती हैं। So that makes the point कि आपको पता है जब मोदी साहब गए थे बाइडन को मिलने वहाँ पे, तो उन्होंने कहा जी कि जो ग्लोबल ये जो आर्टिफैक्ट्स की जो ग्लोबल स्मगलिंग की जो मार्केट है ये छः बिलियन डॉलर की है और इंडिया से बहुत कुछ चीज़ें निकली हैं, ठीक है जी, और हमने स्पेशल एफर्ट करके इंडिया अमेरिका से ये चीज़ें मंगवाई हैं, ठीक है। अब वो ज़ाहिर बात है नरेंद्र मोदी ने उस चीज़ को बड़ा इस्तेमाल करना है, घर में बाहर हर जगह टकाटक लगाएंगे, देंगे दोस्तों को। आप जिस शहर में जाएंगी, साउथ में, नॉर्थ में, ईस्ट में, वेस्ट में, ठीक है जी, कि ये आ, वो कहेंगे जी कि मोदी साहब जब भी अमेरिका जाते हैं तो जो इंडिया की एंटीक्स चीज़ें वहाँ चली गई हैं। मिसाल के तौर पे 2021 में एक विज़िट किया था मोदी साहब ने, उसमें भी तकरीबन कोई डेढ़ सौ एंटीक जो थी वो अमेरिका से लेके आए थे। ठीक है जी, आ, उनकी भी बड़ी वैल्यू ऑस्ट्रेलिया से, कनाडा से, europe से मिलियंस ऑफ dollars की जो कीमत वर्थ की चीज़ें जो हैं वो ये अमेरिका से मंगवा के लाए हैं, ठीक है, लेके आए हैं। और वो कह रहे हैं कि ये सारी जितनी भी स्कल्पचर जो थी ये तकरीबन 1965 और 1970 में उस वक्त चोरी हो गई थी और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है ये वहाँ पे कई जगहों पे पड़ी हुई थी। लेकिन ज़ाहिर बात है इंडिया के अंदर भी चोर डाकू जो हैं वो मौजूद हैं, उन्होंने वही कहीं किसी तरीके बेच दी। अब इंडिया इस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहा है, लेकिन नाल ही की नाल ही अच्छा क्या कर रहा है, quad को सेलिब्रेट कर रहा है। किस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहा है, quad को सेलिब्रेट कर रहा है। ठीक है जी, जिसे वो कहते हैं ना, अच्छा quad को सेलिब्रेट कर रहा है, साथ ही वो आ, ये चीज़ वो कर देते हैं। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये एक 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 वो जिसे कहते हैं ना love love hate hate relationship है, ये जाने वाला नहीं है। ठीक है जी, आ, इंडिया जो है वो अब देखें इंडिया भी तो बहुत कुछ कर रहा है ना, इंडिया भी तो डी डॉलराइजेशन पे काम कर रहा है। ठीक है, अमेरिकन इन चीज़ों का पता है। अच्छा अमेरिकन क्या कहते हैं, अमेरिकन कहते हैं कि हमारे इनके साथ जो ग्लोबल Strategic जो इंटरेस्ट है वो मैच करते हैं। मैं आपको बात बताऊं, इंडिया जो है ना, <laughs> एक टाइम आना है कि India will just look after its own interest. India कोई अमेरिकन इंटरेस्ट को नहीं देखेगा। ठीक है जी, इंडिया अपने इंटरेस्ट को वॉच करेगा। ठीक है, अक्सर ये जो यूपीआई पेमेंट सिस्टम है ये बेसिकली क्या है, ये डॉलर की छुट्टी कराने की कोशिश कर रहे हैं ना, अमेरिकन को इन चीज़ों का पता है। ठीक है, लेकिन <laughs> प्रॉब्लम ये आ जाता है कि उनको पता है कि इंडिया के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। ठीक है जी, कोई ऑप्शन ही नहीं, किस मुल्क को आगे लेके आए। Pakistan is not going to compromise on China. Pakistan doesn't have that kind of a patience. Pakistan doesn't want this to happen. Pakistan ये करना ही नहीं चाहता, तो हम क्यों भाई वो वो जिसे कहते हैं ना वो चीज़ करें। सो pakistan ने सीधा सीधा फैसला कर लिया है कि हमने तो china के साथ रहना है। सो उनके पास एक ही ऑप्शन है और वो ऑप्शन है इंडिया की। सो उनको इंडिया की सुननी पड़ती है। ठीक है जी, उनको इंडिया की सुननी पड़ती है। ठीक है, सो सो मेरी नज़र में जो मुझे चीज़ नज़र आ रही है, जो मैं इसको as student of politics understand कर रहा हूँ कि इंडिया और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं इसे love love hate hate. ठीक है जी, आ, और India is more conscious, cautious भी है, कॉन्शियस भी है एंड कॉशियस भी है। इंडिया डज अंडरस्टैंड कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर मामलात ख़राब हो सकते हैं और ये जो मामलात ख़राब होंगे इनमें कहीं ना कहीं पे अमेरिकन हमसे नाराज़ होंगे, ठीक है। और इंडिया ने इसीलिए कहना शुरू कर दिया कि अमेरिकन इंस्टीट्यूशन बायस्ड हैं, हम अमेरिका के ऐसे इंस्टीट्यूशंस की खबर जो है उनको परवाह नहीं करते। लेकिन मेरा ख्याल है कि the more Indians ignore such kind of reports the better it will be, ठीक है जी। उनको भी वही करना चाहिए जो pakistan और सऊदी अरब करता है कि आप इग्नोर कर दें, स्टेटमेंट सिंपली जारी कर दें एंड that's it, और कुछ भी नहीं। अदर देन दैट अगर आपने कुछ करने की कोशिश की तो मुझे नहीं लगता कि कोई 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 रास्ता जो है वो आ, आ, एक निकलेगा। But let's see how things unfold and further कैसे चीज़ें जो हैं वो होती हैं। और उसकी वजह ये भी है ना, देखें कि इंडिया और अमेरिका के जो इंटरेस्ट हैं they are very much aligned when it comes to South China Sea, when it comes to Indo Pacific, बहुत सारे इंटरेस्ट मिल रहे हैं। सो इंडियंस को भी आ, वो करना पड़ता है। और दूसरी बात ये है आ, कि घर में जो नरेंद्र मोदी साहब ने मॉडल इस्टेब्लिश किया है वो मॉडल ये है कि भैया हम चाहते हैं कि हम एक कमज़ोर कंट्री नहीं है, हम असर्ट करेंगे, हम असर्ट करेंगे, हम एक चैलेंज वो जो है ना वो क्रिएट करेंगे, हम हम अमेरिका के दबाव में नहीं आने वाले। This is not sixty seventies nineties two thousand, this is not two thousand one, this is not कि आप हमारे ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे, हम परवाह नहीं करेंगे, हम ये नहीं करेंगे, वो नहीं करेंगे। सो मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ जो है ना वो आ, एक एक आ, आ, एक होने वाली है। But let's see how further things go on. इस पर फिर कभी बात करेंगे कि क्या अमेरिका और इंडिया के मामला ठीक होंगे, ख़राब होंगे, या how it will all go.